Hi, welcome back to my channel Sen's Nest. मैं रूबी सेन। आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। मैं भी बहुत बढ़िया हूँ और मैं बिल्कुल तैयार हो गई हूँ। और मैं कहाँ आ जा रही हूँ आज, और आप भी चलिए मेरे साथ, आप लोग को भी घुमा लाती हूँ, तो बने रहिएगा मेरे साथ। उसके पहले अगर आप नए हैं मेरे चैनल में तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन क्लिक करना मत भूलिए ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाए and you will be the first one to see it. Like कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स कीजिए। आप लोग का जो इतना खूबसूरत कमेंट्स आता है मुझे बहुत ही इंस्पायर करता है। सो कमेंट्स कीजिए और आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है साड़ी हंड्रेड और मेरा फेसबुक पेज है सेंस नेस्ट। तो चलिए मैं दिखाती हूँ कहाँ आप लोगों को लेके जाती हूँ, तो बने रहिएगा वीडियो में टिल एंड तक। उसके पहले देख लीजिए मेरी साड़ी को।
अभी दोपहर के बारह बजे हैं और इस समय हम लोग घर से निकले और देखिए व्यू रास्ते का कितना सुंदर व्यू है।
और हम लोग पहुंच गए अपनी डेस्टिनेशन में और ये है एकलव्य sevashram. ये हिमगिर सुंदरगढ़ उड़ीसा में है और वो दूर में आपको दिख रहा है मेन गेट, और गेट के पास आपको बच्चे दिख रहे हैं। हम लोग को welcome करने के लिए बच्चे खड़े हैं। यहाँ पे करीब थर्टी बच्चे हैं, मेल एंड फीमेल, और बच्चे हम लोग को देख के बहुत ही खुश हुए और बहुत अच्छे से उन लोगों ने हमारा welcome किया। और ये है सराउंडिंग्स यहाँ का। यहाँ बहुत सारे पेड़ पौधे हैं और वेजिटेबल्स भी इन लोग लगाए हुए हैं। और ये है इन लोग के रहने का जगह और काफ़ी साफ़ सुथरा इन लोग मेंटेन किए हुए हैं। ये सारे बच्चों के पेरेंट्स हैं, बट किसी कारणवश ये सारे पेरेंट्स बच्चों को यहाँ पे दे दिए हैं क्योंकि हो सकता है कुछ फिनेंशियल प्रॉब्लम हो या समथिंग लाइक that, तो उन्हें आश्रम में दे दिया गया है।
और हम लोग लंच टाइम में पहुंचे थे, इसीलिए यहाँ पे लंच की तैयारी चल रही है। और देखिए प्लेन राइस, मिक्स वेज और पनीर की सब्ज़ी और खीर बना है। और आज थोड़ा स्पेशल डे है, इसलिए मेन्यू भी स्पेशल है। और सारे बच्चे बैठ गए खाने के लिए। हम लोगों ने सब मिल के बच्चों को सर्व किया है। यहाँ से बच्चों को अडॉप्ट किया जाता है और ये दोनों बच्चियों को फॉरेन में एक फैमिली ने अडॉप्ट किया है और कुछ ही दिनों में ये दोनों बच्चे यू एस चले जाएंगे। सारे बच्चों का एजुकेशन इस आश्रम में ही होता है। बच्चों में बहुत ही डिसिप्लिन है। प्रेयर करने के बाद ही वो खाना शुरू किए।
बोलो प्रेम से वृंदावन लाल की। तार जन्म धन्य संसारे जे रहे परोपकार, क्षणभंगुर ଶରୀର ସୁଦୃଢ଼ ପରୋପକାର। ଯେ ପର ଦୁଃଖ ଦୁଃଖୀ ସହି ତାଙ୍କୁ ପରମାତ୍ମା କହି କରନ୍ତି ପରୋପକାର, ଧନ୍ୟ ଜୀବନ ତାଙ୍କର। बोलो प्रेम से वृंदावन लाल की, राधा रानी की, दाता भक्ता की, आश्रम प्रसाद की, माना पूर्णा की, अपना अपना गुरु महाराज की। बोलो प्रेम से वृंदावन लाल।
आज मेरी फ्रेंड का ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी है, सो हम लोग यहाँ पे सेलिब्रेट किए और इन बच्चों के साथ बहुत ही मज़ा आया। स्कूल का एजुकेशन ख़त्म करने के बाद ये बच्चे नर्सिंग में जाते हैं या कॉलेज जाते हैं हायर स्टडीज़ के लिए, और किट यूनिवर्सिटी में भी इन्हें एडमिशन दिया जाता है, वहाँ भी ये बच्चे पढ़ते हैं। बच्चों के खाना कंप्लीट होने के बाद उन्हें चॉकलेट और बिस्किट दिया गया और बच्चे बहुत ही खुश थे चॉकलेट और बिस्किट लेके।
जिंदगी बन जाए। भाभी आई है ना? नाम क्या है? मनीषा। भाभी आप देख।
फिर हम लोग भी खाना खाने के लिए बैठे और बच्चों ने हमें बड़े प्यार से सर्व किया खाना, और खाना भी बहुत ही स्वादिष्ट था। खाना खाने के बाद हम लोग बच्चों से कुछ बातें किए और फिर फ़ोटो खिंचवाए और उसके बाद फिर हम लोग चले आए घर। और आज का दिन हम लोग बहुत ही एंजॉय किए, बहुत मज़ा आया। बच्चों के साथ बिताया हुआ ये पल हमेशा याद रहेगा। अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे ये ब्लॉग तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग ब्लॉग में। Till then bye bye, stay safe, stay strong and stay healthy and stay connected.